नमस्कार बच्चों, आज के वीडियो में हम सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे। मैंने इंपॉर्टेंट क्यों बोला? क्योंकि आपने सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर को बना तो दिया, लेकिन जब आप उसको प्रैक्टिकली यूज करते हैं तो एक high power, high voltage, high current rating device होने की वजह से उसके अंदर बहुत सारे इंटरनल लॉसेस होते हैं और इंटरनल लॉसेस की वजह से बच्चों प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ये होता है कि मेरा डिवाइस तुरंत हीट हो जाता है और अगर हमने प्रॉपर हीट कन्वर्सेशन नहीं किया, हीट का कंजर्वेशन नहीं किया, हीट को हमने चैनलाइज नहीं किया, तो मेरा डिवाइस बर्न आउट हो जाएगा। और इसीलिए आज का टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है और वो टॉपिक है heating, cooling and mounting of silicon controlled rectifier. बच्चों, जब हम नॉर्मल Thyristor का एनालिसिस करते हैं तो हम देखते हैं कि Thyristor की वोल्टेज और करंट रेटिंग काफी हाई है। अब इस हाई वोल्टेज और करंट रेटिंग के वजह से डिवाइस जब ऑफ मोड में हो, यानी जब वो वोल्टेज को होल्ड करके रखता हो, और जब डिवाइस ऑन मोड में हो, यानी जब वो कंडक्शन कराता हो, करंट को पास कराता हो, जिसको आप टेक्निकल भाषा में कोरिलेट कर सकते हैं फॉरवर्ड कंडक्शन मोड, जिसमें डिवाइस कंडक्शन मोड में जाता है, करंट को फ्लो कराता है, और रिवर्स ब्लॉकिंग मोड, जिसमें डिवाइस वोल्टेज को होल्ड करके रखता है, करंट को ब्लॉक करके रखता है। अब बच्चों आप ध्यान से समझिए, नॉर्मल ऑपरेशन में सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर जब frequency range higher specially application में जाता है तो उस कंडीशन में प्रैक्टिकल लॉस बहुत सारे बढ़ जाते हैं। अब इन प्रैक्टिकल लॉस के बढ़ने से स्वाभाविक है उसके अंदर हीटिंग जो कंडीशंस होंगी वो हाई होगी और उससे हम अपने डिवाइस को बचाना पड़ता है, इसीलिए हमें Heating, Cooling और माउंटिंग की जरूरत पड़ती है। तो आइए सबसे पहले हम टेक्निकल वर्ड्स में समझते हैं कि Heating, Cooling एंड माउंटिंग की प्रैक्टिकल नीड क्या है। तो सबसे पहला पॉइंट मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि हम सब जानते हैं कि जब हम Thyristors को फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में लेके जाते हैं तो वो कंडक्ट तो करता है ही, साथ में वोल्टेज का लॉस भी कराता है, वोल्टेज का ड्रॉप भी कराता है। वो जो फॉरवर्ड वोल्टेज कंडक्शन ड्रॉप है वो बहुत कम है, मीन्स दो से पांच वोल्ट है, लेकिन लगातार लंबे समय तक जब वो डिवाइस के अंदर अराइज होता है, लीकेज करंट फॉर्म करता है, तो स्वाभाविक है उसका इंपैक्ट ज्यादा होता है। तो इसीलिए हमें proper heat channelise system develop करना होता है ताकि हम अपने डिवाइस के अंदर ओवर एक्सेसिव हीट से बचा सके। दूसरा पॉइंट मैं इसी प्रोस्पेक्टिव में आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं बच्चों, जब मेरे डिवाइस फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड या रिवर्स ब्लॉकिंग मोड में होता है तो उस कंडीशन में वो बहुत small amount of leakage current pass कराता है। वैसे तो देखा जाए तो स्मॉल अमाउंट ऑफ जो लीकेज करंट है एनोड का वो बहुत ज्यादा इंपैक्टफुल तो नहीं है, लेकिन हाई रेटिंग के डिवाइसेस में इसका इंपैक्ट देखने को मिलता है और स्पेशली जब ये लंबे समय तक यूज हो। और इसीलिए मुझे यहाँ प्रॉपर हीट चैनलाइज करने के लिए मुझे हीट सिंक जैसे डिवाइस की जरूरत है, Thyristor के ऊपर प्रॉपर हीट कंजर्वेशन माउंटिंग की जरूरत है। सेम तीसरा फेनोमेनन बच्चों कब डेवलप होता है, जब आप थायरिस्टर्स को ऑन करते हैं या फिर ऑफ करते हैं। आपने देखा होगा Thyristor को ऑन करते समय हमें गेट टर्मिनल की जरूरत पड़ती है और अगर कभी-कभी हम गेट के थ्रू बायसिंग नहीं करें तो हम फॉरवर्ड ब्रेकओवर वोल्टेज डेवलप करते हैं। तो आप इमेजिन कीजिए गेट के थ्रू मैं ऑन करूं या ब्रेक ओवर वोल्टेज के थ्रू ऑन करूं तो उस कंडीशन में जो स्विचिंग लॉसेस होगा वो काफी इंपैक्टफुल होगा और इसी वजह से मेरे Thyristor के अंदर हीटिंग डेवलप होती है। तो जब भी डिवाइस ऑन हो या ऑफ हो वो हीटिंग डेवलप होगी और उसका इंपैक्ट मेरे सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के कैरेक्टरिस्टिक्स पे डेवलप होगा। और अगर आपने गेट ट्रिगरिंग मेथड प्रीफर किया है तो गेट ट्रिगरिंग में हमने तीन टाइप के मेथड पढ़े थे, चाहे वो पल्स ट्रेन मेथड हो, हाई पल्स रेट मेथड हो। तो आपने देखा है कि जैसे जैसे हम पल्स के रेट चेंज करेंगे मेरे डिवाइस की जो ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी है वो चेंज होगी, गेट ट्रिगरिंग फ्रीक्वेंसी चेंज होगी और उस कंडीशन में मेरा डिवाइस काफी फास्ट और हीट लॉस ज्यादा करेगा। तो इन सभी रीजंस की वजह से, ये सब मैंने कुछ कॉमन रीजंस बताए बच्चों, इसके अलावा भी और सारे बहुत सारे प्रैक्टिकल रीजंस हैं जो आप पढ़े होंगे या पढ़ेंगे। तो ये कुछ कॉमन रीजन की वजह से मैं यहाँ बोल सकता हूँ कि मुझे अपने डिवाइस को यानी सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर को प्रोटेक्ट करने के लिए मुझे जरूरत पड़ेगा एक चैनलाइज सिस्टम की जिसमें मैं प्रॉपर हीट को फ्लो करा सकूं। तो आइए डिवाइस को हीट डिवाइस को हीट सिंक डिवाइस को माउंट करने से पहले हम ये देखते हैं कि कैसे हम फ्लो कराते हैं। इमेजिन कीजिए सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के अंदर इन चारों में से किसी एक ऑपरेशन की वजह से लॉस डेवलप हुआ, हीट डेवलप हुआ। अब उस हीट को सबसे पहले हम जंक्शन से कहाँ लेके जाते हैं, केस की तरफ बच्चों। फिर उस केस से हम उस डिवाइस के अंदर जो डेवलप्ड हीट है उसको सबसे ऊपर सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के ऊपर जो हीट सिंक माउंट करते हैं उसमें लगाते हैं, यानी उसके तरफ चैनलाइज करते हैं। और वो हीट सिंक जब उस हीट को एब्जॉर्ब करेगा, सिंक करेगा, खींचेगा, तो उस हीट को वो बाहर यानी एटमॉस्फेयर में थ्रो कर देगा, फेंक देगा। तो इस तरीके से हम सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर को हीट से बचाने के लिए अपने डिवाइस के अंदर एक हीट का फ्लो रखते हैं। जंक्शन से वो केज के तरफ जाए, केज से हीट सिंक की तरफ जाए और हीट सिंक से वो बाहर एटमॉस्फेयर में जाए और इस तरीके से मेरा डिवाइस इफेक्टिवली ऑपरेट हो, ओवर हीटेड नहीं हो। तो आइए बच्चों अब हम समझते हैं किस किस तरीके का हम माउंटिंग करते हैं। अपने डायग्राम में यहाँ देखा होगा या फिर पहले भी हम इसके बारे में डिस्कशन किए हैं जब हम सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के कंस्ट्रक्शन डिस्कस कर रहे थे कि हम हीट सिंक को माउंट करते हैं किसके ऊपर, सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के ऊपर। आपको याद होगा सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के सबसे टॉप लेयर पे एक स्टड था जिसके अंदर, जिसके ऊपर हम उसको हीट सिंक को माउंट करते हैं। तो हम कौन कौन सी माउंटिंग करते हैं बच्चों, लीड माउंटिंग करते हैं, बोल्ट माउंटिंग करते हैं और साथ साथ स्टड माउंटिंग करते हैं, जो आप यहाँ डायग्राम में देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के अंदर हमने डिफरेंट डिफरेंट टाइप से उसके प्रोटेक्शन के लिए, हीट से बचाने के लिए हमने माउंटिंग एनालिसिस के बारे में पढ़ा। अगले वीडियो में हम समझेंगे कि थर्मल रेसिस्टेंस का क्या इंपैक्ट है इस हीट सिंक के माउंटिंग में या फिर डिवाइस को प्रोटेक्ट करने में। That's all about this video. Thank you so much.